बेके बात आप सबका स्वागत है रविवार को अवंती बाई चौक कोहका पर हुई दर्दनाग घटना को देखते हुए बाट वासियों द्वारा सुमवार को चौक के मौजूदा डिजाइन को बदल कर सुरक्षित स्वरूप देने और इस व्यस्तम चौक पर ट्राफिक सिगनल लगाने के साथ ट्राफिक के जवान को तैनात करने बाबत हस्ता का रवियान चलाए गया नगर निगम भिलाई छेतर में कई ऐसे चौक चौराहे हैं जहांके निर्मान को लेकर काफी विवाद होता रहा है और आप इन सभी में शुमार हो गया है कोका का अवन्तीबाई चौक जहां रविवार को नगर पालिक निगम भिलाई कि एक डंपर गाडी ने एक इवक को अपनी चपेट में ले लिया और मौके पर ही उसकी मौत हो गई जिससे भाईबीत होकर आम जन्मानस ने अवन्तीबाई चौक के समीब एक हस्ताक्षर अभियान के माध्यम से शासन प्रशासन को यथा इस्तिती की जानकारी दी कि यह चौक अभी सबसे व्यस्तितम चौक है जिसे देखते हुए यहां की ट्रैफिक व्यवस्ता को सुन योजित करने के लिए ट्रैफिक सिगनल का होना आवेश्यक है और इस चौक की विवादिस संदचना को एक बार पुना ध्यान में रखते हुए इसे दोबारा निर्मान कराना चाहिए जिससे इस चौक पर हो रही दुरघटनाओं को रोका जा सके हस्ताक्षा अभियान के दोरान आम जन्मानस ने भी अपनी रुची दिखाते हुए अपने हस्ताक्षा रिसावेदन पर किये और हस्ताक्षा रिख्यान चलाने वाली लोगों के साथ उन्होंने भी अपनी प्रतिक्रिया नियूस्टीम को दी है मैं इसके लिए यहां पर कहना चाहूंगा कि यहां पर बत हुने चहाहर कि यहां पर होने आ चाहिए हैं यहां वहां आते हैं उनको देखके यह जो चौक है वो कैसा लगता होगा तो यह बिल्कुल बहुत ही निंदनी है और मैं इसके लिए मैं समर्थन करूँगा कि काफी ठान दिना किया सरकार विए और काफी बोल और सुंदर और अच्छा जो है यह चौक बनना चाहिए तेर इसको यहां पर वर्ल्ड क्लाव सिटी बनना चाहिए मामला यह है सर्जी इस कोका के यह सब से में चोक है रानी अवन्ती वाइट चोक अब इतना से जेगत में इतना बड़ा जो गोल घेरा बना गया अंडाकार का जिसका कोई ही मतलब नहीं होता है यह इस पाहर से कोई टर नगर पाली का नगर निकम जो भी बड़े अधिकारी है किर्पिया हमारे लोगों की जान बचा है इस चोक को थोड़ा सा घेरा छोटा करके लोगों की लिए सुरिधा बना दिया जाए और एक ट्राफिक कुलिस की कम से कम यहां इंतियाम कर दिया जाए माई बाप यहां एक काट्ठो कैमरा भी नहीं है हमें सभी वी आईपी लोगों से अन्रोद है कुछ तो जनता के जान का ख्याल रखो याद आप लोग तो बड़े-बड़े कार में गाडियों में एसीम बैच के बोनते हो हम तो जनता लोग है आम लोग है हमें साइकील दो पईया वाहनों में च हमारे इंतियार होता है सुल्लो सरकार बहुत बहुत आभादी रहेंगे पुरे जनता आप लोग का पुरे विलाई के दुखतपूर न गटना थी जो कि पुरे समेत्र के नोगों को जब्दोर करती है और आया कि इस जगे पे चोटी मोटी गटना है तो होजी रहे दिनके परिंपन देखा गया है कि एक व्यक्ति का निगम के ट्रेक के दोरा कुचन दाले से उन्टी लाट हो इस विशाय में हम सभी लोग यहां पे स्ताक्षर अभियान चला रहे है जिससे की निगम के लोग जागरू को और इस प्रोका छेत्र में जो यह अवंती भाई चौक बना है उसको तुमियोजी धं से विवस्चित दिया जाए और श्पीड प्रेकर के मात्यम से जो भी यह पे तेज़ चलती है उनको एक गती की समानता दी जाए आज यह अज बहुती पाउंका में एक अक्सिडेट हुआ है जिसमें एक राकेशन हो गई है और इसलिकर यह जब से यह चौक बना है तब से यहां के नागरी को पहरोश है कि यह चौक तरीके से बन गया है और वो बन है उससे में यह पास दोने को जैसे बना है और लोगों की बहुत दों से मांगे कि चौक को सुधारा जाए और इसको वाजित चौक बनाया जाए जिसे उनों ट्रॉफिक में थोड़ा सा शुधार हो और सबसे बड़ी बात यह है कि कोंका आज की देट में आज की समय पे चा कर स्थक्राणूद में पर दॉपर इस ट्रॉफिकर दॉपर आज में समय और यहां के चौक साई यह पर अगय कर दो घघतिना कौना हो लिएत पलुए ह findet कि कि यहां पर सबसे पहले चौप सवस्तित तरीके से बनाया जाए और दूसरी सबसे जो बड़ी मांग है कि आज के परवेश्ट आज की समय पर कौंका में ट्रॉफिक का होना बहुत यावस्तिक है जिससे सिन्नल होना यहां आवस्तिक है एक दो यहां पर ट्रॉफिक के लोग जिससे उसे बहुत जादा दबाव कम होगा और उसी सेक्षेन कम होगी है तो हमारी यह मांगे हैं कि त्रॉफिक के वरस्ता आपर की जाए क्योंकि आने व acces माय में G. Rode में off the traffic की तो त्रॉफिक की और जो बनाय क्रस्तिक ही रहिगी हमारी है मांगे यहां क्वाय इस करजका यह कल क्या हुआ है आए दिन यहां पर एक्सिजेंट होते थे शोटे बोटे कल बहुत ही एंगर एक्सिजेंट हुआ है इसमें एक वेक्षी की जान चली गई और इसके कारण हम यह अग्सासर नभी आंज जला रहे ही स्कोकर चौक को वेवस्थित किया जाए पुर्ण सही है क पार में बनाया जाया और एक ग्राफिक सिगनल की और एक ग्राफिक भाई के आप वस्था की जाए जो आए दिन हास्थे वह ना हो और इस यह पीटाब्लूडी वाले ने रोड़ जो बनाया है यहां से लेके पूरे जामुल से लेके बुख्ता फूलिया था टार प्लूडी से जो बंद किया जाएं डिवाडर जो खोला जगे जगे उसको प्रश्थित करके किया जाएं और एक कोका चॉप में एक ट्राफिक सिगनल और एक ट्राफिक विभाई की मान करते हैं कर दो का अवंदुवे चॉप में बहुत दर्दना कटना हुआ जिससे एक लक्ति की मिल्की हो गया और इसका प्रक्राइब कारण है आस पास में अधिकरमान रोल रस्ते को केर लिया गया है मार्केटिंग के कारण को इससे एक साइट से बारी आतना दुसरा प्रक्राइब कर देखने में दिककत होता है और दुसरा चीजिए चॉप का जो आका आ रही है मेरी इसाब से तोड़ा गलत बना है चुनवाने से आने वाले भी एकी जगे से मूडते हैं सुपेला से आने वाले भी एकी जगे से मूडते हैं तो इसको आज तो डैवाट किया गया है बाकिये चौंग गलत बना इसको तोड़ा समार्मे के वस्तक किया गाना चाहिए और गर्दलबे की फिलाल नेशनल हाईवे नंबर 53 पर डबरापारा चौक से लेकर नहरोंगगर चौक तक फ्लाइवर का निर्मान किया जा रहा है जिसके चलते उस सड़क पर आवागमन करना काफी मुश्किल हो गया है जिसे देखते हुए आम जन्मानस कोका के रानियवंती भाई चौक से होकर गुजरना पसंद करते हैं जिसकी वगय से इस चौक पर यातायाद का दबाव काफी बढ़ गया है और ऐसी घटनाए प्रारंब हो गई हैं जल्दी हसाक्षविक तावेदन को संग्यान में लेकर यातायाद विभाग दुर्ग और नगरपालिक निगम भिलाई को इस चौक पर ट्रैफिक सिगनल लगाने की विवस्ता करनी चाहिए और एक ट्रैफिक विभाग का जवान भी तैनात कर देना चाहिए जिससे ऐसी घटनाओं को फिलहाल रोका जा सके ग्रेंडेसियन न्यूस के लिए भिलाई से संतोष शर्मा की रिपोर्ट